कई हाँ हालो डिये स्टूडेंट्स नाव स्टार्ट की डुल नर सेलेक्शन कैसे करते ढूंडर कशिक्षन कैसे करते हैं तिbe क्रीप मैंड़ा है मैंडिकल हिस्ट्री में एंडिया… हम पहले वापस से रिवाइज करेंगे की की डोनर स्क्रीनिंग के होता है। जो ब्लुड करने वाला डोनर होता है। उसको मतलब की उसकी टीटेल्स लेते हैं, कि वह कितना उसको ब्लट देना है। कितना वॉलियूम ब्लड देना है कहीं वह infectious है या नहीं है उसका पूरा धियान रखना है कहीं वह infectious नहीं अगर infectious हुआ तो क्या होगा कि जो हमारा recipient है उसकी बोडी को हम पहुचा सकता है इसलिए हम डोनर की पूरी screening करते हैं कि वो capable है या नहीं blood को donate करने के लिए ठीक है फिर हम करते हैं donor का selection ठीक है types हमने पढ़े थी कि donor के types कितने होते हैं ठीक है एक होता है voluntary एक होता है professional ठीक है और एक होता है replacement यह तीन type के क्या होते हैं हमारे donor होते हैं ठीक है उसके बार नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि selection कैसे करते हैं donor का selection कैसे करते हैं तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि pre donation counseling क्या होती है ठीक है तो pre donation counseling को है कि जो डोटर आपको देने के लिए रेडि ही उसको सकते हैं तो उसके सबसे पहले हम देखतें उसका behavior ठीक है पिर कहीं उसने को कि I unnecessary food डाइजर इटिंग में नहीं लिया हो यह हम ध्यान रखते हैं ठीक है और उसको पूरा procedure समझाते हैं कि उसको कैसे blood donate करना है उसे पहले क्या risk है। उसके बारे में पूरा समझाते हैं और उसको sure करते हैं के उसके जो कॉश्शन है मतलिम जो डोणर है उसको पूरा विख remained करवाना होता ही कि आपको blood देने में कोई रिएशॉर रिएशॉर करवाना होता है कि अगर उसको बाद में blood donate करने के बाद कभी कोई problem होती भी है तो उसको कोई problem नहीं है बस उसने बोडी में उसके कुछ चेंज आये हैं वो शो हो रहे हैं मतलब कभी कुछ टोनर्स में ऐसा होता है कि जैसे ही ब्लड वो टोनीट करता है तो उसको जख कर आते हैं वीनेस लग सकती है इसकी वज़य से उसको पूरा समझाना होता है ठीक है फिर हम बात करेंगे कि medical history में क्या क्या हम देखेंगे सबसे पहले देखेंगे medical history में उसकी एज जो पैसेंड ब्लड को डोनीट कर रहा हैं उसकी सबसे पहले is देखेंगे तो age limit होती है donor के लिए वो होती है 18 to 60 year ठीक है तो जिसमें सबसे best age ऐज जो होती वैं और उसमें पक्रतत है जो नीड होती है वोई जदा होती है डोरिंग की ज्यादा कम होता है उसके बाद रीज़ कर लिया हूं उनकी बोडी से तो क्या होता है उनको कार्डियो वैस्कुलर या सेरिब्रो वैस्कुलर डिसीज के चांसे बढ़ जाते हैं उनकी रिस्क बढ़ जाती है तीक इसलिए हम ओल्ड एज में ब्लेट सेंपल मतलब जो डोनर है उसको सिलेक्ट नहीं करेंगे ठीक है फिर डोनेशन कब उसने लास्ट टाइम बलड किया था और वह नेक्स्ट यम कर सकता है तो अगर आप बात करें तो जो व्लक दोनर होता है उसमें क्या होता हелि jetzts तो आज से तीन महीने बाद वह वापस से ब्लड दे सकता है। जैसे आपने सुना होगा मतलब आपने पड़ा है कि जो RBC का life span होता है वो क्या होता है 120 days होता है तो 120 days में RBC वापस से क्या होती है रेकवर हो जाती है ठीक है उसके बात करेंगे कि volume कितना लेते जो donation का volume है मतलब blood कितना donate कर सकता है तो normal weight वाले जो person होते 45 kg और उससे जदा weight वाले जो person होते हैं उनका लगबग 350 ml blood हम ले सकते हैं 350 ml तक हम blood मतलब one unit blood हम ले सकते हैん ठीक है उसके बाद किस कंडिशन में ब्लड नहीं लेंगे तो प्रेगनेंसी ओ लेक्टेशन जो फीमेल रहती है उनका हम ब्लड कलेक्ट नहीं करते हैं ठीक है प्रेगनेंट फूमन या लेक्टेटिंग मदर जो रहती है अप टू बन यह पॉस्ट परटन शुड नों नहीं कर सकते हैं ठीक है फिर हम बात करें तो इंफेक्शियस डिसीज की होती है कि इंफेक्शन की कंडिशन में इंफेक्शन की कंडिशन में क्या होता है ब्लड डोनेट नहीं कर सकते क्योंकि जो इंफेक्शन ब्लड इंफेक्शन होगा अगर किसी डोनर के ब्लड में डॉनर की थी वही डिसीज क्या होगी रिसीप्येंट को भी हो जाएगी इसलिए हमको केरफूली यह जीज का ध्यान रखना है कि हम जो ब्लड डॉनर का ले रहे हैं वो प्यॉर और लियर होना जाएए वो कोई इन्फेक्टेड ब्लड नहीं हो ठीक है उसके बाद नेक्स्ट ह होते हुए हम ब्लड को ना चड़ाएं मतलब डॉनर जो है उसको अगर कोई ऐसी कोई डिसीज है तो उसका ब्लड हम कलेक्ट ना करें ठीक है नेक्स्ट हम पढ़ेंगे इन्फेक्शियस डिसीज एन कौन-कौन सी कंडिशन में और जो डॉनर है वो ब्लड डोनेट नहीं कर स करता कौन-कौन सी मेडिकल कंडिशन में तीक है तैंक यू